जानवर वफदार और एक अच्छा साथी होता है और हमें यह तनाव मुक्त भी करता है लेकिन कुछ जानवरों की कीमत इतनी है कि आप सुनकर हरान हो जाएंगे आज के इस वीडियो में हम आपको ऐसे ही कुछ सुन्दर, दुलब और सबसे महंगे जानवरों के बारे में बताने जारहे हैं जिनके बारे में जानकर आपको भी हरानी होगी सबसे पहले नमबर में आता है घृन मंकी कुछ लोग सोच रहे हैं कि ग्रीन मंकी किसी बंदर का नाम होगा लेकिन वास्तों में ऐसा नहीं है ग्रीन मंकी एक बहुत ही महें के टाइप कप गोड़ा है इस गोड़े की कीमत लगभग एक करोल साथ लाग डॉलर है मतलब यह है कि इस गोड़े को बहुत ही अमेर लोग ही खरिश सकते हैं अपनी बहुत ही दुलब, सुन्दर और जादर स्पीट के कारण ही इसकी इतनी कीमत है यह गोड़ा आमतोर पर गोड़ों की दौर के लिए प्रयोग किया जाता है और बहुत बार यह घोड़ा विजेता बनने में ही कामयाब रहा है दूसरे नमबर में आता है डीब राजा मंकी डीब राजा स्वैब बंदर के रूप में जाना जाता है यह बंदर मध्याफरीका की भूमी में पा जाते हैं और इनके पास एक अजीब सी छीपने की छमता होती है इसलिए इनको ढूनना काफी मुश्किल होता है इनकी आयू लगभग 22 वर्श की होती है और इनकी कीमत 7000 डॉलर से 10000 डॉलर के बीच होती है तीसरे नमबर में आता है सेवना कैट सेवना कैट दुनिया की सबसे सुन्दर बिल्ली है और यह दिखने में एक कुट्टे की तरह दिखती है यदि आपको इसको पालना चाहते हैं तो आपको 25 जट डॉलर का भुगतान करना हो हाला कि निश्चित रूप से यह एक बड़ी राशी है लेकिन यही एक मात्र तरीका है जिसे आप बिल्ली और कुट्टे दोनों के मालिक होने का अपना सपना पूरा कर सकते हैं और खास बात तो यह है कि यह सुन्दर बिल्ली कुट्टों से बिल्कुल नहीं डर दी है चौते नम्मर में आता है मिस्सी मिस्सी एक गाय का नाम है जो कि दुनिया की सबसे कीमती और सुन्दर गाय है यदि आप इस गाय के मालिक बनना चाहते हैं तो आपको 12 लाग डॉलर का भुगतान करना होगा यह गाय बहुत ही शक्तिशाली किमती गाय होने का रिकॉर्ड भी अपने नाम कर चुकी है पाच्वे नम्मर में आता है मैश्टिफ मैश्टिफ एक कुते का नाम है जो कि एक शेर की तरह दिखता है यह कुत्ता दुनिया में बेचे जाने वाले सबसे महंगे और प्यारे कुत्ते में से एक है अब तक चीन में लग चुकी आपको जानकर हरानी होगी कि एक शक्स ने इस कुत्ते को 20 करण रुपय में खरीदा था दरसर चीन में मैश्टि प्रजाती के कुत्तों को घर में रखना शुब माना जाता है और यही वज़ा है कि चीन में इस कुत्ते को हर कोई खरीदना चाहता है छटवे नंबर में आता है सफेद शेर सफेद शेर दुनिया में एक बहुत कम पाया जाने वाले शेरों में से एक है इनको केवल दक्षिन अफिरी की वनने जीव रिजर में ही देखा गया है ग्लोबल वाइट शेर प्रोटक्शन ट्रस्ट के अनुसार इस ग्रह पर केवल 300 सफेद शेर ही मौजुद है यही कारण है कि सफेद शेर एक बड़ी राशी के लायाग है यानि कि इस शेर की कीमात एक लाग 38,000 डॉलर है साथवे नम्मर में आता है स्टैक बिटल स्टैक बिटल प्रित्वी पर मौजुद सबसे छोटे जानवरों में से एक है यहाँ पूरी दुन्या के जनवरों की अजीव और दुरला प्रजातियों में से एक माना जाता है यहाँ लुका नाइट नाम के एक ऐसे परिवार से सम्बंदित है जिसमें लगभग 1200 वर्ग के कीड़े रहते हैं स्टैक बिटल का अकार 2-3 इंच का होता है इसका सिंग और लाल छलेदार जबड़ा इसके काले सिर से निकलता है और इसको यह बहुत ही अधिते बनाता है एक स्टैक बिटल की कीमत लगभग 89,000 डॉलर की होती है आटवे नमबर में आता है ह्यासिन मकाउ एक ऐसे तोटे का नाम है जो अमेरिका के पूर्वी और मध्य दक्षिन हिस्से में पाय जाता है और यह तोटा सबसे ज़्यादा उनने वाले तोटों में से एक है इसकी एक मजबुत चोच होती है जो इसको प्राकृतिक भोजन खाने में मदद करती है और यह वही मजबुत चोच का उपयोग करके नारियल अक्रोट को भी असानी से तोड़ सकती है यह तोटा सबसे बड़े पक्षियों में से एक होने के कारण इसकी कीमत 14,000 डॉलर है नवे नमबर में आता है पाम कॉक्टू पॉम कॉक्टू लाल रंग के धब्बे वाले बड़े काले तोटे होते है और इनका दूसरा नाम गॉलित कॉक्टू होता है यह पक्षी मोनो टाइपिक प्रजातियों का एक मात्र सदस्य है यह लगभग 55-60 सेंटिमीटर लंबा होता है यह तोटे बाकी तोटे से काफी अधितिय दिखते हैं और इनकी कीमत 16,000 डॉलर है दसवे और सबसे आखिर में आता है सर लांसलोट नीनो और एडगर ओटो अपने कुट्टे को बहुत ज़्यादा पसंद करते थे जब उन्होंने 2008 में कैंसर के कारण सर लांसलोट नाम के प्यारेक पालतु जानवर को खो दिया तो उन्होंने कुट्टे क्लोनिंग प्रक्रिया का चैन किया इस प्रक्रिया के नतीजे में सर लांसलोट को दोहराना था यह दुनिया का पहला कुट्टा था जो क्लोनिंग द्वारा बनाया गया था और इसकी कीमत एक लाग पचपन हजार डॉलर है तो दोस्तो ये थी हमारी आज की नई वीडियो जिसमें हमने आपको दुनिया के सबसे महंगे जानवरों के बारे में बताया है यदि आपको यह वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेल जरूर करें और अभी तक आपने इस चैनल को सबस्क्राइब नहीं किये है तो सबस्क्राइब भी करें और इसके साथ ही बैल आइकन को प्रेस करना भी ना भूले ताकि आपको आने वाली सारे वीडियो की नोटिफिकेशन भी मिलते रहें वीडियो को अपने कीमती समय देने के लिए आप सभी का धन्यवाद आपका दिन शुभो